साहब पर भी। वागले साहब, कुशल आपको अनुमान बताने के लिए तैयार हो रहे हैं बालकृष्ण इंडस्ट्रीज के, ध्यान से सुनने की कोई जरूरत नहीं है। <laughs> तो आपको जो चार्ट देखना है, चार्ट्स आप ध्यान से देखिएगा कि रिजल्ट के बाद, रिजल्ट से पहले कोई एक्शन बनता है या नहीं। तब तो कुशल हमारे लिए बताइए आप बालकृष्ण इंडस्ट्रीज का अनुमान।
बिल्कुल सर, नंबर्स के लिहाज से तो बढ़िया प्रदर्शन होने की उम्मीद है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर सबसे पहले टॉप लाइन देखिए तो तीन परसेंट की ग्रोथ के साथ लगभग 2400 करोड़ रुपए पर कंपनी अपना टॉप लाइन दर्ज कर सकती है और एबिटा लेवल पर ऑपरेशनल फ्रंट पर कंपनी का यहाँ पर काफी रिलेटिवली आउट परफॉर्मेंस दिख सकता है। रेवेन्यू के मुकाबले करीबन तेईस परसेंट की सालाना आधार पर ग्रोथ जो है 580 करोड़ पर रह सकती है और मार्जिन आप देखिए 20.3 परसेंट से बढ़कर 400 बेसिस पॉइंट्स की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है 24.3 परसेंट और मुनाफा भी 25 परसेंट बढ़कर 320 करोड़ पर रह सकता है। ऑपरेशनली मजबूत प्रदर्शन होने की उम्मीद ऑफकोर्स है। साथ ही वॉल्यूम जो है करीबन 1.8 परसेंट बढ़कर तिहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन टन होने का भी यहाँ पर अनुमान है। यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में रिकवरी से वॉल्यूम बढ़ने की उम्मीद लगाई जा रही है। एंड ऑफकोर्स यहाँ पर रेड सी क्राइसिस के चलते कंपनी को सप्लाई इश्यूज भी थे, बट ऑफकोर्स उसके बाद जो लागत खर्च में कमी आती हुई दिखी है ओवरऑल, उसके वजह से ऑपरेशनली कंपनी बेहतर साइड पर इस बारी प्रदर्शन कर सकती है। हालांकि कंपनी की जो अदर इनकम है वहां पर भी एक बढ़त होने का अनुमान है, बट प्रॉफिटेबिलिटी आप देखिए तो 25 परसेंट की ग्रोथ हम एक्सपेक्ट कर कर चल रहे हैं। तो ओवरऑल ऑपरेशनल फ्रंट पर और बॉटम लाइन फ्रंट पर कंपनी आउट परफॉर्मेंस दिखा सकती है इस तिमाही में।
ओके, तो बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, वागले साहब एक बार जल्दी से राय दें बालकृष्ण इंडस्ट्रीज पर। वैसे तो पालविया साहब आज अब खरीदारी की राय दे ही चुके हैं रिजल्ट के पहले 2650, 2660 के टारगेट के लिए, बताएं सर।
अनिल जी, मेरा व्यू पॉजिटिव है। इनफैक्ट परसों सही लेवल था 2550 के ऊपर, जब ये निकला एक ब्रेकआउट आया है 2530 के ऊपर, सॉरी। और मेरा मानना है ये मूव में ये 2780, 2800 तक जा सकता है अगले दो से तीन दिनों में। हाँ, आज अगर रिजल्ट है तो थोड़ी सी वोलेटिलिटी वो माहौल में हो सकती है, तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस लंबा लेना होगा। आज का जो लो है 2600 के हल्का सा नीचे 2590 का स्टॉप लॉस होगा। 2800 तक के टारगेट्स में देख रहा हूं अगले एक से दो दिनों में। और लॉन्ग टर्म में मेरा इसमें टारगेट 3300, 3600 तक का है। ये मतलब चार से छह महीने का व्यू है।
ओके, चार से छह महीने के लिए बालकृष्ण इंडस्ट्रीज खरीदारी करें और पालिया साहब को बधाई, 2650 का टारगेट उनका ऑलमोस्ट डन हासिल हो चुका है, तो बधाई पालिया साहब आपको भी, बहुत ही बेहतरीन कॉल। 2615 पर पालिया साहब ने।